नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में Realme C11 vs Oppo A54 का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, Realme C11 में 6.47 इंच जबकी Oppo A54 में 6.44 इंच की लेंथ मिलती है जोकी Realme C11 से कम है Width की बात करें तो Realme C11 में 2.99 इंच जबकि OPPO A54 में 2.98 इंच की Width मिलती है जो की सेम जैसी ही है बात करें थिकनेस की तो Realme C11 में 0.36 इंच जबकि OPPO A54 में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो Realme C11 में 196 ग्राम्स जबकि OPPO A54 में 192 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की सेम जैसा ही है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही इपस LCD की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही बीस रेशियो नौ मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Realme C11 में 6.52 इंचर्स जबकि OPPO A54 में 6.51 इंचर्स मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही 720 by 1600 मिलता है Screen to Body Ratio Realme C11 में 82.25 प्रतिशत जबकि OPPO A54 में 82.62 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Realme C11 में 279 प्रति इंच जबकि OPPO A54 में 270 प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशता है की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो Realme C11 में 2 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है और ओपोर 54 की बात करें तो इसमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा, माक्रो कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है बात करें video camera की तो, real me c 11 में 9 different type के features मिल जाते है, और ऑपो 54 की बात करें तो उसमें 8 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानी की selfie camera की तो दोनों phone में, single camera देखने को मिलता है, जिसमें की 6 different features मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले बात करें CPU की तो दोनों phone में same ही 12 nanometer है GPU दोनों phone में same ही Power of GE8320 देखने को मिलता है chipset की बात करें तो Realme C11 में MediaTek Helio G35 और OPPO 54 में MediaTek Helio P35 मिलता है बात करें RAM की तो Realme C11 में 2GB की RAM मिलती है जबकि OPPO 54 में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 4GB, 4GB, 6GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Realme C11 में 32GB की storage मिलती है जबकि OPPO 54 में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 64GB, 128GB, 128GB storage मिल जाती है expandable memory दोनों phone में up to 256GB है operating system दोनों phone में Android V10 Q देखने को मिलती है बात करें तो दोनों phone में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो Realme C11 में 2 colors जबकि OPPO 54 में 3 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो Realme C11 में एक ही variant देखने को मिलता है जोकी 2GB RAM 32GB storage के साथ 7,499 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें OPPO 54 की तो उसमें 3 variant देखने को मिलते है जोकी 4GB RAM 64GB storage के साथ 13,490 रूपीज 4GB RAM 128GB storage के साथ 14,490 रूपीज 6GB RAM 128GB storage के साथ 0,590 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Realme C11 में 8 फायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें OPPO 54 की तो उसमें 4 फायदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो Display में दोनों फोन सेम ही है Main Camera में दोनों फोन सेम ही है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor फोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy M01 Core है, दुसरा Xiaomi Redmi 9 Prime है, तीसरा Oppo A53 2020 है और लास्ट कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Gionie Max है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना